Hello students, welcome to Brilliant Minds. I am Aarti, your maths teacher. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने exercise eight D question number seven से। लास्ट वीडियो में हमने ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कंप्लीट कर लिए हैं क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं question number seven. And I hope आपने इससे पहले वाली सारी वीडियोस देख ली हैं जो हमने इस चैप्टर की ऑलरेडी कंप्लीट कर ली है। और जिन स्टूडेंट ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाके क्लास सिक्स ICSE playlist से एक प्लेलिस्ट मैंने इस नेम से बनाई हुई है, आपको बस अपनी प्लेलिस्ट को ओपन करना है और सारी वीडियोस आ जाएंगी जो अभी तक इस बुक से चैनल पे अपलोडेड हैं। और आप सीधा जाके सर्च भी सक-, कर सकते हैं chapter eight decimal fraction class six ICSE Brilliant Mind. So आपके पास सारी वीडियोस आ जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। एंड इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस के भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहेगी। देखिए अब हमने लास्ट क्वेश्चन में जो किया था, हमने, अ, पैसे में रुपी एक्सप्रेस इन पैसा, एक्सप्रेस इन रुपी, सेंटीमीटर सब सीखा था। यहाँ पे क्या है, हमें ऐड करना है। जैसे देखिए रुपीज़ हमारे पास क्या दिया है फाइव पॉइंट थ्री सेवन और यहाँ पे ट्वेल्व, तो रुपीज़ में दिया हुआ है दोनों और पॉइंट के बाद जो है वो पैसे हैं, तो फाइव पॉइंट थ्री सेवन रुपीज़ हमारे पास हैं। हमने इनको करना है ऐड। बस आपने ये ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे ये होता है वंस प्लेस, ये टेंस है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेल्व के बाद यहाँ ट्वेल्व जो नंबर लिखा है वहाँ पे कोई भी डेसिमल नहीं है, इसमें डेसिमल होता है नंबर के बाद में। तो यहाँ पे देखिए फाइव डेसिमल के पहले जो फर्स्ट डिजिट आपका होता है वो वंस प्लेस पे होता है, इसके बाद ये टेंथ प्लेस है, ये हंड्रेड प्लेस है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले डेसिमल के नीचे डेसिमल आना चाहिए। मैंने आपको अभी समझाया, अगर किसी भी नंबर में डेसिमल नहीं है तो उसके एंड में होता है। तो मैंने ट्वेल्व के बाद लगा दिया फाइव पॉइंट थ्री सेवन, तो यहाँ पे टू जीरोस आ गई। अब हमने सेवन में ज़ीरो ऐड किया सेवन, थ्री में ज़ीरो थ्री, फाइव में टू किया seven one, as it is. तो हमारा आंसर आ गया seventeen point three seven rupees. अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, twenty four point zero three rupees को फाइव थर्टी टू पैसे में कन्वर्ट करना है। अब देखिए हमें क्या करना है, हम डेसिमल्स का चैप्टर कर रहे हैं तो हमें कन्वर्जन करनी किसी भी चैप्टर, आप अगर आप ऐड कर रहे हो ना किसी भी दो यूनिट्स आपके पास डिफरेंट यूनिट्स हैं, जैसे यहाँ पे रुपीज़ में भी है और पैसे में भी है, टू डिफरेंट यूनिट्स आ गए आपके पास। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले उसको एक सिंगल यूनिट में कन्वर्ट करना होता है। तो हम रुपीज़ को पैसे में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और पैसे को रुपीज़ में भी। बट देखिए हम चैप्टर कर रहे हैं डेसिमल्स का, तो आपको भी पता है कि जब हम रुपीज़ को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास आंसर डेसिमल में नहीं रहेगा। तो हम क्या करेंगे, पैसे को रुपीज़ में कन्वर्ट। देखिए जैसे आप सबको पता है वन रुपी में होते हैं हंड्रेड पैसे, ऐसे ही अगर आपको बताने कि वन पैसे में कितने रुपीज़ होंगे तो आप लिखोगे वन ओवर हंड्रेड।
है ना। वन पैसे में कितने रुपीज़ हैं? वन ओवर हंड्रेड। अब आपको कन्वर्ट करना है फाइव थर्टी टू पैसे को रुपीज़ में, तो आप फाइव थर्टी टू वन की जगह देखो वन पैसे में अगर वन ओवर हंड्रेड है तो फाइव थर्टी टू पैसे में फाइव थर्टी टू ओवर हंड्रेड होगा। तो आप सबको आता है, हमने ऑलरेडी सीखा हुआ है कि फ्रैक्शंस को डेसिमल में कन्वर्ट कैसे करते हैं। अगर नीचे वन के साथ ज़ीरो ज़ीरोज़ हों तो जितने ज़ीरोज़ हैं उतने डिजिट छोड़ के पीछे से डेसिमल लगा देंगे। यहाँ पे कितने ज़ीरोज़ हैं? वन टू, तो पीछे देखिए यहाँ पे कोई डेसिमल नहीं है ना, तो नंबर के पीछे है, तो वन टू डिजिट छोड़ के डेसिमल, तो ये आ गए आपके रुपीज़। तो हम क्या लिखेंगे? Rupees twenty four point zero three plus क्या करना है, rupees five point three two. तो हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। देखिए सिंपल डेसिमल के नीचे डेसिमल फाइव यहाँ पे आएगा। भाई ये ध्यान रखना है, कुछ स्टूडेंट यहाँ पे मिस्टेक कर देते हैं, डेसिमल के नीचे डेसिमल नहीं लगाते, एग्जैक्ट डेसिमल के नीचे डेसिमल और डेसिमल के पहले वाला डिजिट वंस प्लेस पे आएगा। यहाँ पे आ गया five, three decimal as it is, nine और टू, तो आपका आंसर आ गया rupees twenty nine point three five. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे भी हमारे पास पैसे हैं, अगेन वही वन पैसा is equal to one over hundred rupee. Seventy five पैसे में कितने होंगे? Seventy five over hundred, that is seventy three लिख के टू डिजिट हैं, टू जीरोज हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल। और अगर डेसिमल के आगे कोई भी नंबर नहीं है तो आप ज़ीरो लिखेंगे। देन अब यहाँ पे भी हम लिख देते हैं ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री में ऐड करना है हमने टू पॉइंट ज़ीरो एट, रुपीज़ में है दोनों नंबर्स हमारे पास, तो zero point seven three plus two point zero eight. देखिए अगेन डेसिमल के नीचे decimal, eight plus three eleven, one यहाँ पे one carry, seven plus one eight, zero plus two zero, तो आपका आंसर आ गया rupees two point eight one. और अगर आपको इसी को पैसे में कन्वर्ट करना हो या आपका आंसर है, मैंने आपको बताया ना हमें डेसिमल्स में दे रहे हैं। हमारे क्वेश्चन क्या था, हमारा क्वेश्चन था add giving answers in rupees, हमें अपने सारे आंसर्स रुपीज़ में देने हैं, पैसे में नहीं। अगर पैसे में बोले तो हम पैसे में कन्वर्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे एट पैसे और इतने रुपीज़ हैं। अगेन कैसे लिखोगे आप, सबसे पहले वन पैसे में होते हैं one over hundred rupee, then eight पैसे में कितने होंगे, एट ओवर हंड्रेड। अब देखिए यहाँ पे कोई डेसिमल नहीं है, मैं मतलब डेसिमल कहाँ है, नंबर के पीछे, तो हमें कितने डिजिट छोड़ने हैं, टू डिजिट। टू कौन से होंगे, एट तो एट है और एक एक डिजिट जो एक्स्ट्रा लेके आना है वो होगा हमारा ज़ीरो। टू डिजिट छोड़ के डेसिमल, डेसिमल के आगे कोई नंबर नहीं है तो ज़ीरो तो लगानी होती है, इतने रुपीज़ आ गए।
तो rupees zero point zero eight plus कर देना है रुपीज़ फिफ्टीन पॉइंट थ्री सिक्स में। तो हम लिखेंगे सबसे पहले ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, देखिए अगेन पॉइंट के नीचे पॉइंट, फर्स्ट डिजिट फाइव है, फाइव लिख के यहाँ पे वन आएगा और यहाँ पे सिक्स और थ्री और सिक्स। हम इसको प्लस कर देते हैं, यहाँ पे क्या आ गया फोर्टीन, वन कैरी फोर पॉइंट फाइव वन, तो आपका आंसर आ गया रुपीज़ फिफ्टीन पॉइंट फोर फोर जो फोर्टी फोर पैसे हैं, मतलब फिफ्टीन रुपीज़ और फोर्टी फोर पैसे हैं हमारे पास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question number eight, subtract rupees thirty five point seven four from rupees sixty three point two two. हमें इसको इसमें से माइनस करना है, फ्रॉम के बाद जो लिखा होता है वो बड़ा नंबर होता है, तो सिक्सटी थ्री पॉइंट टू टू में से माइनस कर देना है थर्टी फाइव पॉइंट सेवन फोर। जब भी फ्रॉम के बाद लिखा हो ना तो इट मीन्स वो नंबर से आपको माइनस करना है। चलिए इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं। फोर ट्वेल्व, ये टू हो गया, टू में से फोर तो नहीं जा सकते, कैरी ले लेंगे, तो ये बन गया आपके पास ट्वेल्व। ट्वेल्व में से फोर गए एट, अब इसने कैरी दी थी, यहाँ वन रह गया, वन में से भी तो सेवन नहीं जा सकता, अगेन एक कैरी ले लेंगे, ये इलेवन बन गया, इलेवन में से सेवन गए फोर, यहाँ डेसिमल, यहाँ पे टू रह गया था, टू में से फाइव नहीं जा सकता, अगेन कैरी, ये बन गया ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फाइव गए सेवन एंड फाइव में से थ्री गए टू, तो आपका आंसर आ गया रुपीज़ ट्वेंटी सेवन पॉइंट फोर एट। देखिए यहाँ पे भी हम अगेन पहले कन्वर्ट कर लेते हैं। वन पैसे में वन ओवर हंड्रेड रुपी होते हैं, टू एट्टी सिक्स पैसे में कितने होंगे, टू एट्टी सिक्स ओवर हंड्रेड। अब आपको डेसिमल लगाना है, पीछे से टू डिजिट छोड़ के डेसिमल, फ्रॉम इसमें से ये माइनस करना है, इट मीन्स सेवन पॉइंट ज़ीरो टू में से ये नंबर माइनस करेंगे टू पॉइंट एट सिक्स। तो अगेन ट्वेल्व में से सिक्स नहीं, टू में से सिक्स नहीं जा सकते, कैरी ले लेंगे, ट्वेल्व बन गया, ट्वेल्व में से सिक्स गए सिक्स। अब यहाँ देखिए आपके पास ये तो ट्वेल्व बन गया था, ज़ीरो तो इसको कोई नंबर नहीं ना दे सकता था, तो पहले सेवन ने इस, अपना नंबर इसको दिया, ये बन गया होगा हमारे पास टेन। जब टेन ने इसको कैरी दी तो यहाँ रह गया नाइन। ये आपने ध्यान से करना है। नाइन में से एट गए वन डेसिमल, सिक्स में से टू गए फोर, तो आपका आंसर क्या आ गया rupees four point one six. Then again पैसे हैं यहाँ पे कन्वर्ट कर लेते हैं, वन पैसे में वन ओवर हंड्रेड रुपीज़, वन ट्वेंटी वन पैसे में हंड्रेड से वन ट्वेंटी वन को डिवाइड कर देंगे, पीछे से टू जीरोज हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल। अब subtract rupees this from this, इसमें से माइनस करना है तो आप कैसे लिखोगे रुपीज़ दिस From rupees one point two one, देखो दोनों हो गए रुपीज़ में, तो वन पॉइंट टू वन में से ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव को माइनस कर देते हैं। अगेन कैरी लेनी पड़ेगी, इलेवन बन जाएगा, इलेवन में से फाइव गए सिक्स, यहाँ वन रह गया, इसने इसको कैरी दे दी, इलेवन में से फाइव गए सिक्स और यहाँ ज़ीरो रह गई, ज़ीरो में से ज़ीरो गए ज़ीरो, तो आपका आंसर क्या आ गया, रुपीज़ ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। और अगर आपको कोई पूछे कि इसको पैसे में कैसे कन्वर्ट करेंगे, वेरी सिंपल, जब भी हमें किसी भी रुपीज़ को पैसे में कन्वर्ट करना है तो हंड्रेड से कर देना होता है मल्टीप्लाई। और यहाँ पे टू ज़ीरोज़ हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल वन टू, तो डेसिमल आएगा सिक्सटी सिक्स के बाद में, वहाँ तो कोई नंबर ही नहीं है, डेसिमल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं, तो आपका आंसर आ गया सिक्सटी सिक्स पैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, add giving answers in metre. आपको आंसर मीटर में देना है, हमारे पास यूनिट क्या है, दोनों ही मीटर में है, तो इसको तुम सीधे ही ऐड कर सकते हैं। टू पॉइंट फोर में वन पॉइंट सेवन एट, आपने देखा डेसिमल के नीचे मैंने डेसिमल लगाया, डेसिमल के एग्जैक्ट बाद वाला डिजिट वहीं आया जहाँ फोर आ रहा था, ऊपर कुछ नहीं है तो हमने ज़ीरो लिख दी। अब यहाँ पे एट आ गया, इन दोनों को ऐड किया इलेवन, यहाँ पे decimal two plus one three plus one four, ये आ गया हमारा आंसर। और हमें मीटर में आंसर लिखना है तो हम लिख देते हैं फोर पॉइंट वन एट मीटर। अब सेकंड पार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का। ये सेंटीमीटर है, ये मीटर, तो पहले तो हमें इसको मीटर बनाना होगा। देखिए जैसे वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, अपने यूनिट्स को ध्यान से याद रखना है सारा। ऐसे ही वन सेंटीमीटर में वन ओवर हंड्रेड मीटर होते हैं, क्योंकि देखिए जो सेंटीमीटर है वो मीटर से छोटा यूनिट है, वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो एक सेंटीमीटर में मीटर कुछ पार्ट्स में होगा, तो इसलिए हम वन बाय हंड्रेड करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। अब आपको एट फोर्टी एट सेंटीमीटर को कन्वर्ट करना है, तो आप लिखोगे एट फोर्टी एट ओवर हंड्रेड, तो आपका आंसर आ गया, पीछे दो टू डिजिट है, टू डिजिट छोड़, टू जीरोज हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल मीटर्स में आ गया। आपको सिंपली ऐड ही करना था, तो एट पॉइंट फोर एट मीटर में ऐड हो गया टू पॉइंट नाइन। देखिए टू पॉइंट नाइन पीछे कुछ भी नहीं है तो ज़ीरो लगा दी, एट यहाँ पे आ गया thirteen and eight plus two ten plus one eleven, तो आपका आंसर आ गया इलेवन पॉइंट थ्री एट मीटर, क्योंकि हमें आंसर किस में देना था, मीटर्स में। अब यहाँ पे देखिए ये ऑलरेडी मीटर में, ये सेंटीमीटर में है, अगेन हम इसको भी मीटर्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। लिखेंगे वन सेंटीमीटर में वन ओवर हंड्रेड मीटर होते हैं, सिक्सटी फोर सेंटीमीटर में कितने होंगे, sixty four over hundred metre. Then two digit है, टू जीरोज हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल, अब आपको ऐड कर देना है। अब यहाँ पे देखिए ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री मीटर में आपको ऐड कर देना है zero point six four metre, zero point nine three में ऐड कर रहे हैं हम ये नंबर, तो यहाँ पे सेवन आ गया प्लस करके, nine plus six fifteen, one carry, तो आपका आंसर आ गया one point five seven metre. Question number ten, subtract giving answer in metre. हमें माइनस करना और आंसर देना है मीटर में। यहाँ तो ऑलरेडी दोनों यूनिट मीटर में है, तो इसको इसमें से माइनस करना है। फ्रॉम लिखा है, सबसे पहले हम लिखेंगे nineteen point six, then five point zero three. देखिए डेसिमल के नीचे डेसिमल, फिर उसके बाद जो डिजिट है सेम टेंथ प्लेस पे आ गया। यहाँ पे कुछ नहीं, हमने ज़ीरो लगानी है ध्यान से। तो यहाँ पे ज़ीरो में से थ्री नहीं जा सकते, कैरी ले लेंगे। तो टेन में से थ्री गए सेवन, यहाँ रह गए फाइव, फाइव में से ज़ीरो गए फाइव, नाइन में से फाइव गए four, one as it is. तो आपका आंसर आ गया fourteen point five seven metre. अब देखिए यहाँ पे ये सेंटीमीटर है, ये मीटर, तो पहले हमें इसको कन्वर्ट करना होगा। तो आप ये देखिए, आपको पता है वन सेंटीमीटर में वन ओवर हंड्रेड मीटर होते हैं। फोर ट्वेंटी एट सेंटीमीटर में कितने होंगे, फोर ट्वेंटी एट ओवर हंड्रेड। तो हमें टू ज़ीरो ये यहाँ पे टू डिजिट छोड़ के लगा दिया डेसिमल। अब हमें फोर पॉइंट टू एट मीटर को माइनस करना है वन थाउजेंड थर्टी थ्री मीटर में। सब यहाँ से देखिए हमने लिख देना पहले वन थाउजेंड थर्टी थ्री। अब यहाँ पे कोई भी डेसिमल नहीं था, मैंने आपको समझाया जब किसी भी नंबर में डेसिमल नहीं है तो वो डिजिट के बाद में होता है। डेसिमल लगा दिया हमने। अब डेसिमल के नीचे डेसिमल, सबसे पहले फोर है तो यहाँ पे डेसिमल के साथ फोर, फिर टू एट यहाँ पे आएंगे, यहाँ से नहीं शुरू करना, two four point two eight, यहाँ पे डेसिमल के नीचे डेसिमल ज़ीरो ऊपर लगा दी। अब कर देते हैं माइनस इसको, तो यहाँ पे ज़ीरो में से एट नहीं जाएंगे तो कैरी ले लेंगे। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे टू रह गया, ये बन गया टेन, टेन ने इसको कैरी दी, ये बन गया टेन और यहाँ पे रह गया नाइन। तो टेन में से एट गए टू, नाइन में से टू गए सेवन और ट्वेल्व में से फोर नहीं जा सकते, अगेन कैरी ले लेंगे, यहाँ टू रह गया, यहाँ पे ट्वेल्व में से फोर गए eight, two zero as it is and one. तो आपका आंसर आ गया one thousand twenty eight point seven two metre. अब देखिए इस पार्ट के लिए भी आपको पहले सेंटीमीटर को कन्वर्ट करना होगा। तो ये तो हमें पता है कि वन सेंटीमीटर में वन ओवर हंड्रेड मीटर होते हैं, तो वन ट्वेंटी टू को अगर करना है तो हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे टू डिजिट है, टू जीरोज हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल लगा दिया। तो अब ज़ीरो पॉइंट एट फोर मीटर को सब्ट्रैक्ट करना है आपने वन पॉइंट टू टू मीटर से, तो one point two two zero point eight four, अब सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। अगेन ट्वेल्व, टू में से फोर नहीं जाएंगे, कैरी ले लेंगे, यहाँ पे वन रह गया, ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फोर गए एट। अब यहाँ पे अगेन कैरी लेनी होगी, यहाँ पे ज़ीरो रह गया, इलेवन में से एट गए थ्री, ज़ीरो में से ज़ीरो गए ज़ीरो, तो zero point three eight metre आपका आंसर आ गया।
अब देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है, add giving answer in KG. हमें ऐड करना है और आंसर किस में देना है, किलोग्राम में देना है। तो ये दोनों केजी में ऑलरेडी सिंपली ऐड कर देंगे। 2.06 में ऐड कर देना है 57। तो यहाँ पे देखिए पहले डेसिमल के नीचे डेसिमल 7 यहाँ पे आएगा एंड देन 5 यहाँ पे लिखेंगे, 8 6 4, यहाँ पे कोई नंबर नहीं है, 0 लगा लिया। अब कर देते हैं इसको ऐड, यहाँ पे 4 6 प्लस 6 12, 1 कैरी, 8 प्लस 1 9, 7 प्लस 2 9 एंड 5। ये आ गया केजी में आपका आंसर। अब यहाँ पे देखिए ये ग्राम्स में है और ये केजी में, पहले हमें कन्वर्ट करना होगा। तो 1 ग्राम में होते हैं 1 ओवर थाउजेंड के जी, आपने यूनिट याद रखना है। तो 788 को ग्राम्स को अगर केजी में कन्वर्ट करना है तो इसको 1000 से कर देंगे डिवाइड। तो यहाँ पे आपके पास आ गया, हमें क्या करना है, 1 2 3 1 2 3 डिजिट छोड़ के डेसिमल, ये आ गया केजी। अब इन दोनों को ऐड कर देना है, 0.778 में ऐड करेंगे 1.939। तो यहाँ पे 8 में 9 ऐड कर देंगे 17, 7 में 3 ऐड कर दिए 10 प्लस 1 11। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ऐड कर देते हैं, 9 में 1 प्लस किया 10, 10 प्लस 1 7 पॉइंट, और यहाँ पे आ गया आपका आंसर, यहाँ पे कैरी चली गई और यहाँ पे आ गया 2, तो आंसर आ गया 2.717 के जी। अगेन देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी ग्राम है। अब इसको केजी में कन्वर्ट करने के लिए आपको अगेन 1000 से कर देना है डिवाइड। तो आपका आंसर क्या आ गया, 1 2 3 डिजिट छोड़ के डेसिमल, ये बन गया केजी। ऐड करना है तो 0.065 में ऐड कर दिया 4.023, तो यहाँ पे 8 8 0.4, ये आ गया हमारा आंसर। और ये भी किस में आ गया, केजी में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर 12 है, यहाँ पे आपको आंसर देना है, अगेन सब्ट्रैक्ट करना है केजी में। तो ये दोनों केजी में सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, तो पहले ये नंबर लिखेंगे 15.6, देन 9.462, ऊपर कोई भी नंबर नहीं है तो आप 0 लगाएंगे, तो माइनस करते ध्यान से 0 लगानी है जब आपने माइनस करना है। यहाँ पे कैरी ले लेते हैं, यहाँ पे बन गया 10, यहाँ 5 रह गया, 10 ने इसको कैरी दे दी, यहाँ पे 9, और 10 में से 2 गए 8, 9 में से 6 गए 3, 5 में से 4 गए 1, और यहाँ पे अगेन ये बन गया 15 और यहाँ पे 0, 15 में से 9 गए 6, तो ये आ गया आपका आंसर केजीज में। और यहाँ पे पहले हम ग्राम को कन्वर्ट कर लेते हैं 1000 से डिवाइड करके, तो आपके पास आ गया 1 2 3 डिजिट छोड़ के। अब इसको माइनस करना है इसमें से, ध्यान से देखिए 23 में से माइनस करना है 4 पॉइंट समथिंग, 23 एक होल नंबर है, पीछे पॉइंट लगा के 3 जीरोस, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट के बाद 3 जीरोस हैं, तो ये आ गया। और पॉइंट के पहले क्या है 4, अब इसको माइनस कर देते हैं, 0 में से 7 नहीं जा सकते, 10 बन गया कैरी लेके, 10 में से 7 गए 3, यहाँ 10 थे, 10 ने इसको कैरी दे दी, यहाँ पे 9 रह गया, 9 में से 1 गए एट, अगेन यहाँ पे भी नाइन था क्योंकि पहले इस, इसे कैरी ली टेन बन गया, टेन है इसको कैरी दी, रह गया नाइन, नाइन में से थ्री गए सिक्स पॉइंट, यहाँ पे रह गया टू, इसने इसको कैरी दे दी ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फोर गए एट और यहाँ पे वन। हमारा आंसर आ गया eighteen point six three eight. Question number three, यहाँ पे भी ग्राम से इसको कन्वर्ट कर लेते हैं थाउजेंड से डिवाइड करके, तो ये आ गया आपके पास वन टू थ्री डिजिट छोड़ के ये आ गया हमारे पास केजी में। इसमें से इसको माइनस करना है तो four point one six nine minus zero point seven nine eight, तो नाइन में से एट जा सकते हैं, वन सिक्स में से नाइन नहीं जाए, कैरी ले लेते हैं, तो ये बन गया सिक्सटीन और यहाँ रह गई ज़ीरो। सिक्सटीन में से नाइन गए सेवन, ज़ीरो में सेवन नहीं जा सकते, अगेन कैरी, ये बन गया टेन, टेन में से सेवन गए थ्री और यहाँ पे थ्री, तो आपका आंसर आ गया three point three seven one K G. अब हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी कंप्लीट कर लिया और इसके साथ साथ हमारी पूरी एक्सरसाइज एट डी अच्छे से कंप्लीट हो गई। अब नेक्स्ट वीडियो में हम एट ई से स्टार्ट करेंगे एंड आई होप सारे स्टूडेंट को अच्छे से ये एक्सरसाइज क्लियर हो गई है। इनकेस कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please like, share, subscribe and press the bell icon, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आती रहे। Thank you for watching.